Hello friends, welcome to Rekha's kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बाजरे की रोटी की रेसिपी। bajra काफ़ी हेल्दी है सेहत के लिए, इसमें फाइबर भी काफ़ी होता है। तो चलिए बाजरे की रोटी के इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। ये हमने बाजरे का आटा लिया है और ये हमने गुनगुना पानी लिया है, देसी घी। बाजरे का आटा काफ़ी बारीक पीसा हुआ होना चाहिए, ये ध्यान रखें। 2 कप बाजरे का आटा है और 2 टेबलस्पून देसी घी लिया है और पानी हम इसमें रिक्वायरमेंट के हिसाब से डालेंगे। वैसे इनकी मेजरमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। Let's start cooking with Rekha. रोटी बनाने के लिए इस तरह की आप परात ले लें, स्टील की प्लेट बड़ी। और ये हमें एक साथ आटा नहीं गूंदना होता है, जैसे मक्की की रोटी का थोड़ा थोड़ा करके आटा गूंदते हैं, उसी तरह से हमें बाजरे की रोटी का आटा गूंदना है। तो ये देखिए मैंने ले लिया है थोड़ा सा बाजरे का आटा। बाजरे की रोटी थोड़ी डिफ़िकल्ट होती है बनानी, जैसे कि मक्की की रोटी, लेकिन मैं आपको इस वीडियो में ट्रिक्स बताऊंगी कि किस तरह से आप बाजरे की रोटी को इजीली बना सकते हैं। यदि आप बिगिनर हैं तो पानी थोड़ा थोड़ा करके डालें। इसका आटा मक्की के आटे की तरह अच्छी तरह से गूंदना पड़ता है, अच्छी तरह नीट करना पड़ता है, क्योंकि ये भी आपस में चिपकता नहीं है। मक्की के आटे की तरह ये भी टूटता रहता है, जैसे कि मक्की की रोटी टूटती है। यदि गलती से आपसे पानी ज़्यादा डल जाता है तो आप इसमें थोड़ा सा सूखा आटा मिला दें बाजरे का। और अब ये देखिए हमने सारा आटा इकट्ठा कर लिया है। तो अब हमें ये इस तरह से नीट करना है। ये देखिए हाथों से इस तरह से हमें इस आटे को बिल्कुल सॉफ्ट करना है ताकि हमारी जो रोटी है बाजरे की वो इजीली बन जाए इस तरह से। और हमें पानी की ज़रूरत होगी तो हम यहाँ से ले लेंगे थोड़ा। अब हमें इस तरह से नहीं डालना है, थोड़ा इस तरह से गिराएंगे हम। इस तरह से प्रेस कीजिए, इस तरह से। ये देखिए हमारा आटा रेडी हो चुका है। तो अब हम इसमें से ले लेंगे थोड़ा आटा। बाजरे की रोटी मोटी ही बनती है। गांव में तो इसे विलेजेस में चूल्हे पे बनाया जाता है, लेकिन हम इसे गैस पे बनाएंगे। और चूल्हे की रोटी का तो टेस्ट अपना ही होता है, बहुत ही अच्छा होता है।
और इसे बनाने के लिए तवा एकदम गर्म चाहिए। पहले इस तरह से आप इसे इस तरह से इसकी जो शेप है अच्छी तरह से गोल कर लीजिए। इस तरह से जितना आप इसे थपथपाएंगे उतना ये अच्छा बनेगा। या तो हाथों पे आप सूखा आटा लगा लीजिए या फिर पानी लगा लीजिए। देखिए ये इस तरह से प्रेस करेंगे हम, जैसे कि हमने मक्की की रोटी की थी। ये देखिए साइडों में हम ये हथेलियों से दबाव देंगे इस तरह से। अपने हाथ को खोल के रखना है आपको। और दूसरी साइड मैंने तवा गर्म करने के लिए लगा दिया है गैस पर। फ्रेंड्स, यदि आप बिगिनर्स हैं तो बाजरे की रोटी बनानी थोड़ी सी डिफ़िकल्ट होती है, ये साइड से टूट जाती है। इस तरह से प्रेस कीजिए। थोड़ा सा मैं हाथों में पानी लगा लूँगी। हाथों को पूरा खोल कर रखिए इस तरह से। धीरे धीरे मैं इसलिए बता रही हूँ आपको ताकि इजी हो। हाथों में सूखा आटा लगा लिया है मैंने ताकि हाथों में ये चिपके नहीं। ये हमारी बाजरे की रोटी रेडी हो गई है। तो अब हम इसे तवे पर डाल देंगे। ये हमने तवे पर डाल दी है। अब हम इसे सेक लेंगे। इसे सेकने में थोड़ा टाइम लगता है। जब तक ये सेक रही है मैं आपको दूसरी रोटी बनाना बता देती हूँ इजी वे से। जब तक हमारी रोटी सिकती है तब तक हम दूसरी रोटी की तैयारी कर लेते हैं। इसको भी हम इस तरह से बना लेंगे। देखिए इस तरह से गोला बनाना है। चलिए रोटी चेक कर लेते हैं। ये देखिए एक तरफ से कितनी अच्छी सिक चुकी है। बस दूसरी तरफ से भी हम इसी तरह से इसे सेक लेंगे। ये दूसरी साइड से भी सिक चुकी हैं। आप चाहें तो इस पर घी लगा के इसी तरह से कर सकते हैं, या फिर आप इस तरह से ये देखिए गैस पर भी रख के पका सकते हैं।
ये देखिए हमारी बाजरे की रोटी बिल्कुल रेडी है। इसे निकाल देते हैं। ये देखिए, इस पर लगाइए बटर या फिर घी और इसे आप साग के साथ, मिर्ची की चटनी के साथ, लहसुन की चटनी के साथ खाएं। चलिए मैं आपको दूसरी रोटी बनाना सिखाती हूँ और वो हम बहुत ही इजी वे से बनाएंगे। थोड़ा हाथ को गीला कर लेते हैं इस तरह से, बिल्कुल इस तरह से करेंगे। ये देखिए, या फिर आप इस तरह से नहीं करना चाहते तो हाथों से इस तरह से भी प्रेस कर सकते हैं। तो चलिए आसान तरीका बताती हूँ मैं आपको। एक पॉलीथीन ले लीजिए, जैसे कि मैंने आपको मक्की की रोटी सिखाई थी, और उस पर आप इसे इस तरह से रख दीजिए। आप चाहें तो इसे इस तरह से भी प्रेस कर सकते हैं। ये देखिए, प्रेस करते जाइए, ये हिस्सा आपका बाहर यहाँ पे प्रेशर देगा। ये बहुत ही आसान तरीका है, इससे आप कोई भी बाजरे की रोटी इजीली बना सकता है। ये देखिए, इसमें टूट भी नहीं रही है बिल्कुल भी। हाथ को बेशक आप थोड़ा गीला कर सकते हैं। आटा ना लगाइए हाथों पर, क्योंकि उससे रोटी ड्राई हो जाएगी और फट जाएगी। आप पानी से अपने हाथ को गीला कर सकते हैं। हाथ को मैंने फिर से गीला किया है। आप हाथ को बार बार गीले करते रहेंगे तो इसमें मॉइस्चर बना रहेगा और ये टूटेगी नहीं। ये देखिए, आप जितनी बड़ी चाहे उतनी बड़ी कर सकते हैं इस तरीके से। ये सबसे आसान तरीका है। जिसको रोटी, बाजरे की रोटी बनानी नहीं आती है वो इस तरह से आसानी से बना सकता है। और इसी तरह से आप मक्की की रोटी भी बना सकते हैं। ये देखिए कितनी आसानी से बन गई। देखिए हमारी रोटी बिल्कुल रेडी है। हमें इस तरह से हाथ पर निकाल देंगे। हाथ को पूरा खोल दीजिए इस तरह से धीरे से। देखिए पॉलीथीन उतर गया है। तो अब हम इसे तवे पर डाल देंगे रोटी को। ये देखिए मैंने बहुत ही आसान तरीका बताया है आपको। इसमें तो ज़रा सी भी ब्रेक नहीं हुई है। ये देखिए, चलिए इसे सेक लेंगे। ये फ्रेंड्स एक साइड से पक चुकी है हमारी रोटी।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी दूसरी रोटी भी रेडी है। ज़रूरी नहीं है कि आप इसे गैस पर इस तरह से पकाएं, या आप तवे पर भी पका सकते हैं इस तरह से। थोड़ी देर तक बीच में आप इस तरह से इसे चलाते जाइए। और मेरी रोटी तैयार है बिल्कुल, तो इसे भी हम निकाल देंगे। की रोटी बिल्कुल रेडी है। मैंने इसे सर्व किया है साग के साथ, सरसों का साग और मिर्ची का थेचा। आप सरसों के साग और मिर्ची के थेचे की रेसिपी मेरे YouTube channel पर देख सकते हैं। इन दोनों रेसिपीज़ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रही हूँ, आप वहाँ से देख सकते हैं। और ये देखिए बाजरे की रोटी। बाजरे की रोटी आप सरसों के साग के साथ और मिर्ची के थेचे के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही यमी, बहुत ही टेस्टी बनती है। इसे आप ट्राई ज़रूर कीजिए और कैसी बनी अपनी फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। और यदि आपको पसंद आती है तो मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आप तक आती रहे। Thank you, thanks for watching, bye bye.